जंगल में रेलवे स्टेशन के किनारे कुछ पक्षी अपने लकड़ी के झोंपड़े लगाकर रहा करते थे। वे सभी पक्षी काफ़ी ज़्यादा गरीब थे।
पक्षियों, रेलवे स्टेशन के पास रहने से हमें एक फ़ायदा हो गया है। एक तो हमें यहाँ रहने की जगह मिल गई है और दूसरा, जो भी पक्षी यहाँ से आता जाता है, वो हमें खाने पीने को कुछ देकर चला जाता है। हम लोग तो कितने गरीब हैं, हमारे पास वैसे ही कुछ नहीं होता है। हाँ कबूतर, वैसे तुम ये बात तो बिल्कुल ठीक कह रहे हो। यहाँ पर रहने से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा है हमें और वैसे भी जंगल के महाराज ने भी हमें यहाँ पर रहने की इजाज़त दी हुई है। हाँ लेकिन पक्षियों, वो जो जंगल का पुलिस वाला कालू कौवा है, वो नहीं चाहता है कि हम सब पक्षी यहाँ पर रहें। कल भी उसने मना किया था कि हम लोग यहाँ से चले जाएँ। मुझे पता है, देखना आज भी वो यहाँ पर ज़रूर आएगा हमें यहाँ से भगाने के लिए। नहीं नहीं मिट्टू तोते, हम भला यहाँ से क्यों जाएँगे? जब जंगल के मिट्टू महाराज ने ही हमें यहाँ पर रहने की इजाज़त दे दी है तो फिर हम भला यहाँ से क्यों जाएँ? हम यहाँ से नहीं जाएँगे इस जगह को छोड़कर।
फिर वे सब पक्षी यही बातें कर रहे होते हैं, तभी वहाँ पर वे कालू कौवा आ जाता है।
हाँ भाई पक्षियों, एक बार की बात तुम लोगों को समझ में नहीं आती है क्या? तुम लोगों को कल ही मना करके गया था मैं कि तुम लोग यहाँ से चले जाना, लेकिन तुम लोग तो काफ़ी ज़्यादा जिद्दी लग रहे हो, जो अभी तक तुम लोग यहाँ से गए ही नहीं हो। जाते हो या मैं तुम लोगों के ये सारे झोपड़े यहाँ से तोड़ दूँ? अरे भाई कालू कौवे, तुम ऐसे कैसे हमारे सारे झोपड़े तोड़ दोगे? तुम्हें कुछ पता भी है, जंगल के मिट्टू महाराज ने ही हमें यहाँ पर रहने के लिए जगह दी है। तुम फिर हमारे साथ ऐसा क्यों कर रहे हो? हम यहाँ से कहीं नहीं जाने वाले। अरे ऐसे कैसे नहीं जाओगे तुम लोग यहाँ से? मिट्टू महाराज के कहने पर ही मैं यहाँ पर आया हूँ तुम लोगों को यहाँ से भगाने के लिए। तुम लोग अच्छा ही होगा जो भाग जाओ यहाँ से, वरना तुम लोगों को अपने घोंसले वगैरह सब तोड़वाने पड़ जाएँगे। कालू कौवे, अब तुम चाहे हमारे घोंसले तोड़ दो या कुछ भी करो, हम तो यहाँ से जाने वाले नहीं हैं, क्योंकि हमें मिट्टू महाराज ने ये जगह दी थी। अच्छा तो फिर देख लूँगा तुम सब पक्षियों को। अब मैं मैं जा रहा हूँ। आज के आज ये जगह बिल्कुल साफ़ हो जानी चाहिए। रात में फिर आऊँगा। अगर ये जगह साफ़ नहीं हुई तो सभी पक्षियों को मार कर भगाऊँगा यहाँ से।
फिर ऐसा कहकर वे कालू कौवा वहाँ से चला जाता है।
हाँ भाई कालू कौवे, वो जो स्टेशन के पास गरीब पक्षी अपने झोपड़े लगाकर बैठे हुए हैं, तुमने उनको वहाँ से भगाया कि नहीं? या अभी तक वे पक्षी वहीं पर ही हैं?
नहीं नहीं उल्लू सेठ, वे पक्षी काफ़ी ज़्यादा जिद्दी हैं, वहाँ से जाने का नाम नहीं ले रहे हैं। बहुत ज़्यादा तेज हो गए हैं वो पक्षी। कहते हैं जंगल के महाराज ने उनको वहाँ रहने की जगह दी है।
तो फिर मैंने तुम्हें किस बात के पैसे दिए हैं जो तुम मेरा काम नहीं कर रहे हो अब तक? मुझे कुछ भी करके वो जगह खाली चाहिए ही चाहिए। तुम्हें पता है, मुझे वहाँ पर अपनी पूरी मार्केट खोलनी है, लेकिन तुम फिर भी मुझे वो जगह खाली करके नहीं दे सकते हो। बस बहुत हुआ, अब अगर आज रात वह जगह खाली नहीं हुई तो तुम मुझे मेरे पैसे वापस कर देना, वरना मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं।
हाँ हाँ उल्लू सेठ, तुम परेशान नहीं हो। देखना, आज रात ही मैं पक्षियों से वह जगह खाली करवा के ही रहूँगा।
फिर ऐसा कहकर कालू कौवा वहाँ से चला जाता है। अब जंगल में कुछ ही देर बाद रात हो जाती है। कालू कौवा भी एक बड़ा सा डंडा लेकर जंगल के सभी पक्षियों के पास आ जाता है।
अरे गरीब पक्षियों, तुम लोग अभी तक यहाँ पर ही हो। सुबह ही तुम लोगों को मना करके गया था कि ये जगह छोड़कर चले जाओ, वरना रात में मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। फिर भी तुम लोग मेरी बातों से डरे नहीं और अभी तक यहीं पर ही बैठे हुए हो। अब देखो मैं तुम्हारे साथ क्या करता हूँ, छोड़ूँगा नहीं तुम लोगों को अब मैं।
फिर अब कालू कौवा डंडों से सभी पक्षियों को खूब ज़्यादा मारने लगता है। अब मार खाने के बाद सभी पक्षी मजबूर होकर वहाँ से भाग जाते हैं। अब कालू कौवा सभी पक्षियों के झोपड़े भी तोड़ देता है।
चल भाई कालू, अब तेरा काम पूरा हुआ। तूने इन सब पक्षियों को यहाँ से भगा दिया है। अब तो इन सब के ये झोपड़े भी टूट गए हैं। अब आराम से उल्लू सेठ यहाँ पर अपनी मार्केट खोल लेगा और बाकी के पैसे भी उल्लू सेठ अब मुझे दे देगा, क्योंकि समझो मैंने उसका काम तो कर दिया है। चलो जल्दी से उल्लू सेठ के पास जाता हूँ और उसको जाकर ये खुशखबरी देता हूँ।
फिर यही सोचकर कालू कौवा उल्लू सेठ के पास चला जाता है और दूसरी तरफ़ meeno chidiya जंगल के मिट्टू महाराज के पास आ जाती है।
हाँ भाई meeno chidiya, क्या खबर लेकर आई हो? तुम्हें जिस काम के लिए भेजा था तुमने वो काम पूरा किया कि नहीं?
हाँ मिट्टू महाराज, आपने जैसे ही मुझे बताया था कि आपने कालू कौवे को जंगल में नया पुलिस वाला रखा है, तभी से मैं उस पर नजर रखने के लिए चली गई थी और वहीं पर ही गरीब पक्षियों के साथ गरीब पक्षी बनकर रह रही थी। लेकिन मुझे पता चल गया है वो कालू कौवा घूस खाता है। उसने उल्लू सेठ से घूस ली है और उल्लू सेठ के कहने पर उसने वहाँ के सभी गरीब पक्षियों को डंडों से मारकर भगा दिया है। उनके सबके झोपड़े तोड़ दिए हैं, क्योंकि उल्लू सेठ को वहाँ पर अपनी एक मार्केट खोलनी है। इसके उल्लू सेठ उसको काफी ज्यादा पैसे दे रहा है।
अच्छा, इसका मतलब इस कालू कौवे को मैंने गलत पुलिस रख लिया है अपने जंगल में। मुझे इसे इसकी नौकरी से हटाना होगा।
हाँ मिट्टू महाराज, और आपको तो इस कालू कौवे को सजा भी देनी होगी, क्योंकि इसने आपका भी हुक्म नहीं माना है, क्योंकि आपने कहा था कि वे जगह सभी गरीब पक्षियों के लिए है, लेकिन कालू कौवे ने ये बात नहीं मानी और सभी पक्षियों को वहाँ से भगा दिया, इसीलिए आप उसे सजा भी दें।
हाँ हाँ meeno chidiya, तुम बिल्कुल ठीक कह रही हो। मैं अभी उस कालू कौवे को यहाँ पर बुलवाता हूँ। मैं कालू कौवे को सजा भी दूंगा और उसे उसकी नौकरी से भी निकाल दूंगा। और तुम अब एक काम करो, जंगल के सभी गरीब पक्षियों को जाकर सारी सच्चाई बता दो और उनको कहो कि स्टेशन के पास कुछ ही दिनों में उनको फिर से रहने की अच्छी सी जगह मिल जाएगी और उनको बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी और मेरी तरफ़ से उनको माजरत भी करना तुम।
बस फिर महाराज के कहने पर अब meeno chidiya सभी पक्षियों की तरफ चली जाती है। अब कुछ ही देर के बाद मिट्ठू महाराज भी कालू कौवे को अपने पास बुला लेते हैं।
हाँ भाई कालू कौवे, ये तुम जंगल में क्या करते फिर रहे हो? मैंने तुम्हें पुलिस वाला क्या बना दिया? तुम तो पूरे जंगल में बदमाशी कर रहे हो। मेरे जंगल में हमेशा इंसाफ होता है और तुम ये क्या कर रहे हो? तुम्हें मैंने पुलिस की नौकरी देने से पहले ही कहा था कि तुम बिल्कुल भी घूस नहीं लोगे और तुमने उल्लू से घूस ले ली। ये तो तुमने बहुत बड़ा अपराध किया है और तो और तुमने मेरा कहना भी नहीं माना। मैंने कहा था कि वे जगह जंगल के पक्षियों की है, फिर भी तुमने गरीब पक्षियों को वहाँ से भगा दिया। तो कालू कौवे, मैं तुम्हें तुम्हारी नौकरी से निकाल रहा हूँ और तो और अब तुम्हें पूरे दस साल के लिए जंगल की गुफा में भी कैद रहना होगा, यही तुम्हारी सजा है।
बस फिर अब मिट्ठू महाराज कालू कौवे को सजा के तौर पर जंगल में एक गुफा में बंद कर देते हैं। अब गुफा में बंद होने पर वे उल्लू सेठ भी कालू कौवे का साथ नहीं दे रहा होता। दूसरी तरफ महाराज सभी गरीब पक्षियों को दोबारा से स्टेशन के पास रहने की जगह दे देते हैं और अब सभी पक्षी खुशी खुशी वहां रहने भी लगते हैं।
ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में मिट्ठू महाराज का राज्य चल रहा था, इस वजह से जंगल में सब कुछ ठीक था। लेकिन उस जंगल में अभी सर्दियों का मौसम चल रहा था। उस सर्दी के मौसम में जंगल के सभी पक्षी एक साथ मिलकर खूब मजे किया करते थे। जंगल में रोजाना रात को चाय बेचने के लिए एक चील आया करती थी उस जंगल में। जंगल के सभी पक्षी उसी से ही चाय लेकर एक साथ बैठकर चाय पिया करते थे। एक दिन जंगल के सभी पक्षी रात को एक साथ बैठकर चील के आने का इंतजार कर रहे होते हैं।
वैसे पक्षियों, क्या आप सबको नहीं लगता है कि आज उस चील ने ज्यादा देर कर दी है आने में यहाँ पर? हाँ हाँ meeno chidiya, लेकिन वे चील दूसरे जंगल से भी तो होती हुई आती है, क्या पता इसी वजह से आज उसे देर हो गई हो।
फिर अब थोड़ी ही देर में वहां पर वे चील चाय लेकर आ जाती है।
अरे वाह भाई वाह चील, चलो शुक्र है तुम आ तो गई, वरना हम तो समझ रहे थे कि आज तुम नहीं आओगी।
अरे नहीं नहीं कबूतर, बस वो आज मुझे आते हुए थोड़ी देर हो गई है, मैं आती ज़रूर यहाँ पर, मैं बिल्कुल भी अपने काम से छुट्टी नहीं करती हूँ।
अच्छा छोड़ो चील, सारी बातें छोड़ो, लाओ हमें जल्दी से चाय पिलाओ। तुम्हारी चाय पीकर तो
सर्दी की ठंडी रात का अलग ही मज़ा आ जाता है।
बात तो बिल्कुल सही कही है meeno chidiya ने। ठंडी का मौसम और ऊपर से चील की चाय, वाह भाई वाह।
अरे बस भाई बस पक्षियों, आप सबने तो शेरो शायरियां ही शुरू कर दी हैं यहाँ पर।
अच्छा वैसे पक्षियों, आज मैं आप सबको एक और बात भी बताना चाहती हूँ।
हाँ हाँ चील, बताओ बताओ, क्या बात बतानी है हम सबको तुम्हें?
वो पक्षियों, अब तक तो मैं आप सबको दस दाने में चाय दे दिया करती थी, लेकिन अब कल से मैं आप सबको पंद्रह दानों में चाय दूंगी, क्योंकि बहुत महंगाई हो गई है।
लो भाई चील, अब तुम भी हमें पंद्रह दानों में चाय दोगी, इससे अच्छा हम किसी अच्छी सी जगह पर जाकर चाय ना पी लें।
देखो पक्षियों, वो सब अब आप लोगों की मर्जी है, आप मुझसे चाय पियो या किसी और के पास जाओ, लेकिन चाय तो आपको पंद्रह दानों में ही मिलेगी, क्योंकि बहुत ज़्यादा महंगाई हो गई है।
पर अचानक से इतनी महंगाई कैसे हो गई है जो तुम दस दानों से पंद्रह दाने कर रही हो?
देखो पक्षियों, दूसरे जंगलों के पक्षी भी मुझे पंद्रह दाने ही देते हैं चाय के बदले में, लेकिन अगर मैं यहाँ पर तुमसे दस दाने लूंगी तो उनके साथ नाइंसाफ़ी होगी, इसीलिए अब तुम लोग भी मुझे पंद्रह दाने ही दो।
पर चील, पंद्रह दाने तो बहुत ज्यादा हैं, कुछ कम नहीं हो सकते हैं क्या?
देखो भाई चील, अगर तुम्हें दूसरे जंगलों में पंद्रह दाने मिल रहे हैं तो तुम अब से वहीं ही चली जाना, यहाँ पर बिल्कुल भी मत आना अपनी चाय बेचने के लिए।
अच्छा ठीक है ठीक है, जैसा तुम लोग बोलो मैं वैसा ही करूंगी। अब मैं कभी तुम लोगों के जंगल में नहीं आऊंगी चाय बेचने के लिए।
अरे अरे चील, क्या हो गया, तुम कहाँ जा रही हो? सुनो तो जरा। फिर वे चील सभी पक्षियों से नाराज होकर वहां से चली जाती है।
ये क्या किया तुमने कालू कौवे? तुम्हें उस चील को यहाँ से ऐसे जाने का नहीं बोलना चाहिए था। वो यहाँ पर रोजाना आएगी ही नहीं तो हम सब पक्षी कैसे पियेंगे चाय?
अरे पक्षियों, आप सब परेशान मत हो, मैं कुछ ना कुछ बंदोबस्त कर लूंगा इस चाय का।
हाँ हाँ कालू कौवे, हम सब पक्षी भी अब देखते हैं कि तुम आखिर क्या करोगे। तुम्हारी तो सिर्फ बातें ही होती हैं, बातें करने के कुछ नहीं हो तुम।
फिर अब सभी पक्षी वहां से अपने अपने घर चले जाते हैं। दूसरी तरफ कालू कौवा अपने घर पर बैठा सोच रहा होता है।
अब तो मुझे ही रात को चाय का कुछ ना कुछ बंदोबस्त करना होगा कल से। अब मैं एक काम करूंगा, जंगल के सभी पक्षियों को जाकर कहूंगा कि चलो हम सब मिलकर लकड़ियां जमा करते हैं और उनमें आग लगाकर खुद ही से चाय बनाते हैं, इससे तो और भी ज्यादा मजा आ जाएगा हम सब पक्षियों को।
बस फिर अब अगला दिन गुजरने के बाद जब सभी पक्षी एक साथ बैठे होते हैं आकर, तब meeno chidiya कहने लगती है।
हाँ भाई कालू कौवे, कल तो तुम बहुत बोल रहे थे कि अब मैं ही कुछ चाय का बंदोबस्त करूंगा, तो अब बताओ कुछ सोचा है तुमने चाय के बारे में?
हाँ हाँ बताओ भाई बताओ, कोई ना कोई बंदोबस्त तो कर ही लिया होगा तुमने शायद।
हाँ हाँ पक्षियों, मैंने सोचा है, लेकिन आप सब बोल रहे हैं कि हम चाय वाले को अपने जंगल में बुलाएं, पर मुझे नहीं लगता कि अब हमें किसी भी चाय वाले को अपने जंगल में बुलाना चाहिए।
हीरे, तो तुम क्या कहना चाह रहे हो कालू कौवे? क्या अब हम सर्दियों की रातों में चाय भी नहीं पी सकते हैं?
अरे नहीं नहीं पक्षियों, मैंने तो ये सोचा है क्यों ना हम सभी पक्षी मिलकर खुद से ही अब चाय बनाएं।
अरे पर कालू कौवे, ये सब कैसे होगा? ये इतना आसान नहीं है।
देखो पक्षियों, हम सभी पक्षी मिलकर अभी जंगल से कुछ लकड़ियां जमा कर कर लाते हैं और उस पर आग लगा देते हैं। फिर उस आग पर हम चाय बनाएंगे, इससे तो हमें और भी ज्यादा मजा आएगा।
वैसे पक्षियों, ये कालू कौवा कह तो बिल्कुल सही रहा है। ये सब करते हुए हमें आग के आगे बैठकर भी कितनी ज्यादा गर्माइश मिलेगी, ठंड में तो मजा ही आ जाएगा।
लेकिन पक्षियों, इस सबसे तो हमारे जंगल में आग भी लग सकती है, क्योंकि देखिए पक्षियों, अभी हमारे जंगल में हवा भी काफी ज्यादा तेज है। हाँ हाँ पक्षियों, meeno chidiya सही कह रही है, इस सबसे हमारे जंगल में आग भी लग जाएगी।
हाँ हाँ ठीक है ठीक है, इससे तो बहुत मसला हो जाएगा। नहीं भाई नहीं, हम ये काम नहीं करेंगे।
अरे पर पक्षियों, आप सब लोग बिल्कुल उल्टा क्यों सोच रहे हैं? जरूरी थोड़ी है कि हमारे जंगल में इस सबसे आग लग जाए। मैं तो भाई अभी ऐसे ही चाय बनाऊंगा इस जंगल में, आप सबको पीनी है तो पिए, वरना यहाँ से चले जाएं।
फिर अब वे कालू कौवा किसी भी पक्षी की बात नहीं सुनता और अपनी मनमानी करने लगता है। कालू कौवा अब जंगल में कुछ लकड़ियों पर आग लगाकर अपनी चाय बना रहा होता है। फिर अब अचानक से तेज हवा चलने के कारण वे चाय और लकड़ी एक जगह पर जाकर गिरती है, जिसके कारण पूरे ही जंगल में आग लग जाती है।
अरे पक्षियों, हमारा जंगल तो पूरा सूखा हुआ है, इस आग को रोकना बहुत मुश्किल है। ये आग अब नहीं रुकने वाली है, ये और तेजी से बढ़ती जाएगी। इससे पहले कि ये और बढ़े, हम सब गुफा में चलते हैं अपनी जान बचाने के लिए।
फिर अब वो सभी पक्षी उधर से अपनी जान बचाने के लिए चले जाते हैं। अब सभी पक्षी काफी मुश्किलों से अपनी जान बचाकर आखिरकार गुफा में आ ही जाते हैं।
देखा कालू कौवे, मैंने तुम्हें कितना समझाया था कि ये काम मत करो, इससे हमारे जंगल में आग लग जाएगी, लेकिन तुमने एक भी नहीं सुनी। अब देखो हमारा पूरा जंगल बर्बाद हो गया होगा उस आग में जलकर।
हाँ, जंगल के साथ साथ जंगल में जो कुछ भी दाने होंगे वो सब भी जल गए होंगे और हमारे घर भी जल गए होंगे। अब तो हमें ये जंगल छोड़कर जाना पड़ेगा।
अरे पक्षियों, आप सब मुझे माफ कर दो, मुझे आप सबकी बात मान लेनी चाहिए थी, मैंने बहुत गलत किया है ये सब।
कालू कौवे, तुम तो रहने ही दो, तुम्हारी ही जिद की वजह से हमारा पूरा जंगल बर्बाद हो गया है।
हाँ पक्षियों, बस अब जल्दी ही हमें दूसरे जंगल में रहने का बंदोबस्त करना होगा अपना, क्योंकि ऐसे तो हम ज्यादा देर तक गुफा में नहीं रह सकते हैं। हमें दूसरे जंगल में जाना होगा, वहीं पर ही अब हमें कुछ न कुछ खाने को दाना मिलेगा।
बस ऐसे ही उस कालू कौवे की छोटी सी गलती की वजह से अब सभी पक्षियों को अपना जंगल छोड़कर दूसरे जंगल में जाना पड़ता है, क्योंकि उनका जंगल तो आग लगने की वजह से पूरा ही जलकर बर्बाद हो गया था। प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से प्रेरणा मिलती है कि अगर कोई हमें सही बात समझा रहा हो तो हमें समझ लेना चाहिए, अपनी मनमानी बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, उससे हमें कुछ भी नुकसान हो सकता है।
ये कहानी एक बहुत ही बड़े और खूबसूरत से जंगल की है। इस जंगल में सभी प्रकार के पक्षी रहा करते थे। जंगल में एक मिट्ठू महाराज का राज्य चल रहा था, जिसके कारण जंगल में सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था। उस जंगल के पक्षी इसी वजह से ही सुकून की ज़िंदगी गुजार रहे थे जंगल में। फिर एक दिन अचानक उस जंगल में पक्षियों के घरों पर पानी आना बंद हो जाता है। घर में पानी ना आने की वजह से meeno chidiya काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाती है और परेशान होकर वह meeno chidiya कबूतर के घर पर आ जाती है।
अरे कबूतर भैया, देखो सुबह से पानी ही चला गया है। आप जरा अपने घर पर जाकर देखो पानी आ रहा है क्या, क्योंकि मेरे घर पर तो पानी ही नहीं आ रहा है।
अरे नहीं नहीं meeno chidiya, पानी तो मेरे घर पर भी नहीं आ रहा है। मैं तो खुद सुबह सुबह बिना नहाए ही यहाँ बैठा हूँ।
अच्छा, तुम्हारे घर पर भी पानी नहीं आ रहा है, तो फिर ऐसा हो क्यों रहा है? आज से पहले तो इस जंगल में ऐसा कभी भी नहीं हुआ है। चलो अब हम एक काम करते हैं, रंगीन पक्षी के पास चलते हैं, उसके पास जाकर पूछते हैं पानी का।
हाँ हाँ चलो चलो, वैसे भी रंगीन पक्षी के पास भी पानी नहीं होगा। मुझे लगता है पूरे जंगल में किसी के पास भी पानी नहीं होगा। और हाँ, अगर उसने पानी बचा कर रखा होगा तो हम उससे थोड़ा पानी मांग लेंगे नहाने के लिए।
बस फिर यही सोचकर वे दोनों अब रंगीन पक्षी के पास आ जाते हैं।
अरे भाई रंगीन पक्षी, क्या तुम्हारे घर पर पानी आ रहा है? सुबह से हमारे घर पर तो पानी नहीं आ रहा।
अरे क्या बताऊं पक्षियों, मैं तो खुद सुबह से परेशान बैठा हूँ। सुबह से मेरे घर पर पानी नहीं आ रहा है और मेरे घर पे तो पीने तक का पानी भी नहीं बचा है। मैं क्या करूँ, मुझे तो कुछ समझ नहीं आ रहा। अरे ये सब आखिर क्या हो रहा है? रंगीन पक्षी के घर पर भी पानी नहीं है। चलो अब हम कालू कौवे के पास चलते हैं, शायद उसके पास पानी हो।
बस फिर अब वे तीनों यही सोचकर कालू कौवे के पास आ जाते हैं।
अरे क्या हो गया भाई पक्षियों, आप सब एक साथ यहाँ पर क्यों आ गए हो? क्या मुझसे कोई गलती हो गई है जो आप लोग मुझे यहाँ पर पीटने के लिए आए हो?
अरे नहीं भाई नहीं कालू कौवे, तुमने कुछ भी नहीं किया है और हम तुम्हें मारने भी नहीं आए हैं। तुम छोड़ो ये सब, हमें एक बात बताओ, क्या तुम्हारे घर पर पानी आ रहा है?
अरे नहीं ना पक्षियों, मुझे भी तो आप सबसे यही पूछना था कि क्या आप सबके घर पर पानी आ रहा है, क्योंकि मेरे घर पर तो सुबह से ही पानी नहीं आ रहा।
लो भाई पक्षियों, हम यहाँ पर कालू कौवे से पानी का पूछने आए और कालू कौवा ही यहाँ हमसे पानी के बारे में पूछ रहा है। लेकिन अब हम क्या करें, कालू कौवे के घर पर भी पानी नहीं है। अब तो इसका मतलब पूरे जंगल में कहीं भी पानी नहीं आ रहा।
अरे पक्षियों, अब मुझे लगता है हम सबको जाकर मिट्ठू महाराज से ही बात करनी पड़ेगी अब इस पानी के बारे में।
हाँ हाँ meeno chidiya, तुम सही कह रही हो। चलो भाई चलो पक्षियों, जल्दी से मिट्ठू महाराज के पास चलते हैं ये समस्या लेकर।
अरे भाई पक्षियों देखो, तुम लोग जाओ, मैं तो नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मेरे घर पर तो पानी आ रहा है। मैं तो तुम लोगों से मजाक कर रहा था। तुम्हारे घर पर पानी नहीं आ रहा, इसीलिए तुम लोग ही जाओ महाराज के पास शिकायत लेकर।
कालू कौवे, ये कौन सा मजाक होता है करने वाला? हम सब वैसे ही पानी की वजह से कितना परेशान हैं और तुम हमसे यहाँ पर मजाक कर रहे हो।
हाँ हाँ कालू कौवे, तुम्हें ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए था। चलो पक्षियों, हम चलते हैं महाराज के पास।
फिर अब कालू कौवे के अलावा बाकी सब जंगल के पक्षी महाराज के पास जा रहे होते हैं। तभी रास्ते में वे देखते हैं तो जंगल की नदी में भी बिल्कुल पानी नहीं होता है।
पक्षियों, ये देखो, यहाँ पर भी पानी नहीं है। नदी में तो पूरा सूखा पड़ चुका है। जब यहाँ पर ही पानी नहीं है तो हमारे घरों में भला कैसे पानी आएगा?
बस फिर अब थोड़ी ही देर में वे सभी पक्षी महाराज के पास आ जाते हैं और महाराज को सारी समस्या बता देते हैं।
अरे पक्षियों, आप लोग अपने घरों की बात कर रहे हो, पानी तो मेरे महल में भी नहीं आ रहा है।
हाँ महाराज, पर जंगल में सिर्फ उस कालू कौवे के घर पर पानी आ रहा है। अब वो ही सिर्फ हमें पानी दे सकता है।
हाँ हाँ पक्षियों, आप सब सही कह रहे हो। अब हमें चलकर उस कालू कौवे से बात करनी होगी।
बस फिर क्या था, अब सभी पक्षी और मिट्ठू महाराज उस कालू कौवे के घर पर आ जाते हैं।
देखो कालू कौवे, जंगल में सिर्फ तुम्हारे ही घर पर पानी आ रहा है और किसी के घर पर पानी नहीं है, इसीलिए अब जंगल के सभी पक्षियों को सिर्फ तुम ही पानी दे सकते हो और तुम्हें ही पानी देना पड़ेगा सबको।
मिट्ठू महाराज की ये बात सुनकर वे कालू कौवा अपने शातिर दिमाग से सोचने लगता है।
अरे वाह वाह वाह, मेरे पास अमीर होने का ये बहुत ही ज्यादा अच्छा मौका है। मैं अभी एक काम करता हूँ, सभी पक्षियों को कहता हूँ कि अगर आप सबको पानी चाहिए तो बदले में मुझे अच्छे खासे दाने देने होंगे, जब ही मैं पानी दूंगा।
अरे क्या हुआ कालू कौवे, तुम सुन क्यों हो गए हो बैठे बैठे? बोलो भाई क्या हुआ?
देखो भाई पक्षियों, मैं आप सबको पानी तो दे दूंगा, मगर आप सबको उसके बदले में मुझे दाने देने होंगे।
अरे ये क्या बोल रहे हो कालू कौवे, तुम कुछ सोच समझ कर तो बोलो, तुम अब हमें पानी बेचोगे?
अरे हाँ हाँ कालू कौवे, ये तो बहुत गलत बात है, तुम ऐसा नहीं कर सकते। हाँ कालू कौवे, ये सभी पक्षी ठीक कह रहे हैं, तुम ऐसे हमारी मजबूरी का फायदा मत उठाओ।
कालू कौवे, तुम ऐसा नहीं कर सकते हो, तुम्हें जंगल के सभी पक्षियों की परेशानी में उनका साथ देना चाहिए।
अरे नहीं भाई नहीं पक्षियों, मुझे कुछ भी नहीं सुनना है। मैं तो आप सबको दाने लेकर ही पानी दूंगा। अब आप सबको अगर पानी लेना है तो लो, वरना जाओ यहाँ से।
अब जंगल के पक्षी पानी की वजह से काफी ज्यादा मजबूर थे, जिसके कारण अब जंगल के सभी पक्षी रोजाना कालू कौवे को दाने देकर ही पानी लिया करते थे। फिर एक दिन सभी पक्षी मिट्ठू महाराज के पास आ जाते हैं।
अरे महाराज, ऐसे हम सब पक्षी रोज रोज कालू कौवे को दाने देकर पानी नहीं ले सकते हैं। अब इसका कोई ना कोई हल तो निकालना ही होगा।
हाँ पक्षियों, आप सब सही कह रहे हैं। अब मुझे इसका कुछ ना कुछ हल निकालना ही होगा। मैं आज ही दूसरे जंगल के उल्लू जी के पास जाता हूँ और उनसे बात करता हूँ।
जी जी महाराज, आप सही कह रहे हैं, मुझे भी ऐसा ही लगता है अब के वो ही कुछ कर सकते हैं।
बस फिर यही सोचकर तोते महाराज दूसरे जंगल के उल्लू के पास चले जाते हैं।
अरे भाई मिट्ठू तोते, आप यहाँ पर क्या हुआ भाई, कोई काम है क्या?
अरे उल्लू जी, हमारे जंगल में किसी भी पक्षी के घर पर पानी नहीं आ रहा है, बस वो कालू कौवा है, उसी के घर पर पानी आ रहा है। लेकिन वह कालू कौवा सभी पक्षियों को पानी के बदले में दाने लेता है, इसीलिए मेरे जंगल के सभी पक्षी काफी ज्यादा परेशान हैं।
अच्छा, तो फिर आप मुझे बताइए, मैं इसमें आपकी क्या मदद कर सकता हूँ?
वो उल्लू जी, आप अगर अपने जंगल से हमारे जंगल में पानी दे देंगे तो काफी अच्छा हो जाएगा हमारे लिए।
अच्छा चलो ठीक है, ठीक है महाराज जी, मैं अपने जंगल से अभी थोड़ा पानी आपके जंगल में भेज देता हूँ।
बस फिर अब उल्लू से मदद मांगकर वहां से मिट्ठू महाराज वापस चले जाते हैं। अब ऐसे ही जंगल में कुछ ही दिन गुजरने के बाद अब जंगल के सभी पक्षियों के घरों पर भी फिर से पानी आने लग जाता है और दूसरी तरफ उस कालू कौवे के घर में पानी आना बंद हो जाता है। फिर क्या था, अब जंगल के सभी पक्षी एक दिन एक साथ बैठे होते हैं। तभी कालू कौवा काफ़ी ज़्यादा परेशान होकर उनके पास आता है।
अरे पक्षियों, अब तो मेरे घर पर भी पानी नहीं आ रहा है, अब आप सबका क्या होगा? आपको पानी कहाँ से दूंगा मैं अब?
अरे पर कालू कौवे, हम सबके घरों में और जंगल में पानी आ तो गया है। मुझे लगता है कालू कौवे, तुम्हारे घर में इसलिए पानी नहीं आ रहा है कि तुमने उस समय जब तुम्हारे पास पानी था तो हम सभी पक्षियों की मजबूरी का फायदा उठाया था, इसीलिए मुझे लगता है तुम्हें आज तुम्हारे किए की सजा मिल रही है।
फिर meeno chidiya की ये बात सुनकर उस कालू कौवे को अपनी गलती का एहसास हो जाता है और वो सभी पक्षियों से अपनी माफ़ी मांग लेता है।
अरे भाई कालू कौवे, तुम बिल्कुल भी परेशान मत हो। देखो, जब तक तुम्हारे घर पर पानी नहीं आ रहा है, जब तक तुम हम सब पक्षियों के घरों से पानी ले लेना।
बस फिर ऐसे ही अब उस जंगल में सब कुछ ठीक हो जाता है। तो प्यारे दोस्तों, हमें इस कहानी से प्रेरणा मिलती है, हमें किसी की मजबूरी का फ़ायदा नहीं उठाना चाहिए, क्योंकि वही मजबूरी कल को हम पर भी आ सकती है।